नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाल न्यूस चानल मेटू टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका पिलिटिन के शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से चेंद्री गुर्यमंत्री राजनाज सिंग ने प्रधान मंत्री मोदी से की मुलाकात सर्वदली डल के दो दिन के जम्मू कश्मीर दौरे के बारे में दी जानकारी कश्मीर के लिए अगामी योजनाओ पर हुई चर्चा पाकिस्तान बाज नहीं आ रहा है अपनी नापाक हरकतों से जम्मू के पुन सेक्टर में किया सीजफायर का उलंगन भारत की छे चौकियों पर की जमकर गुलाबारी सेना ने दिया मुतोड जबाब आपके अंदर मचा हुआ है घमासान पार्टी के वरिश नेता संजे सिंग अपने ही पार्टी के विधायक सहरावत पर करेंगे मानहानी का दावा पंजाब में टिकेट के लिए योन शोशन का लगाया था रो कॉंग्रेस अपाध्यक शाउल गांधी ने आज से शुरू की मिशन यूपी डेवरिया के रूदरपूर में की खाट पंचायट दिली तक की करेंगे पच्चिस सो किलोमीटर लंबी के सान यात्रा और अफगानिस्तान में एक के बाद एक तीन धमाकों से दहला काबुल पच्चिस से ज़्यादा लोगों की मौत कई घायर तालिबान ने ली दो धमाकों की जमिदारी अफटाफट नज़र डालते हैं कुछ और बड़ी खबरों पार केंद्री गुरह मंत्री राजनाथ सिंग सांसदो के सर्वदली दल के दो दिन के तश्मीर दौरे के बाद आज प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी को इस बारे में पूरी जानकारी दी आज सुबा ही राजनाथ सिंग ने प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी से मुलाकात की प्रधान मंत्री वेतनाम और चीन की यात्रा के बाद सुमवार रात राजधानी लोटाए हैं सुमवार की शाम ग्रह मंत्री भी जम्मु कश्मीर के दौरे से वापस लोटाए हैं सूत्रों ने बताया कि सर्वदली प्रतिनीदी मंदल के सदसे दो दिवसे यात्रा के निशकर्शो पर चर्चा के लिए यहां बैठक करेंगे और जमू कश्मीर के लिए भावी योजना बनाएंगे पाकिस्तान ने एक बार फिर सीज फायर का उन्हंगन किया है जमू के पुन सेक्टर में सोमवाराथ से पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग की जा रही है भारतिय सेना की छे पोस्ट को निश्वान बनाया गया है रुक रुक कर मोटरल भी दागे जा रही है रक्षा सूतरो ने बताया कि भारतीय सेना ने भी इस गोली बारी का मुटोड़ जबाब दिया है सूतरो ने बताया कि पाकिस्तान की मोची, महरा, धकनी धोक, न्यूडिंग और नेज़ा पेर पोस से भारत की छो पोस को निश्वा नवनाया गया है पाकिस्तानी सेनिकों ने बॉर्डर के पास बसे कजबा गाउं पर भी मोटर दागे हैं सेना के मताबिक फाइरिंग सुभा तक जारी रही अभी तक इस गोलिबारी में किसी के खायल होने की खबर नहीं है यूपी में अपनी पार्टी का 27 साल से चल रहा वनवास खत्म करने की कोशिश में जुटे कॉंगर्स अपाध्यक रहुल गांधी आज पुर्वांचल के देवरिया जिले से 25 दिनों की किसान यात्रा पनिकले रहुल गांधी ने इस बार खाट पंचायत की रन्नीती बनाई है रहुल रूजरपूर के दूदनाद वावा मंदिर मेंदान में खाट पंचायत के दौरान जनता से सीधे समबात किया रहुल ने कहा है कि देवरिया से दिली तक 25 किलमीटर की दूरी तेक करने वाली इस यात्रा का लक्स सरकारी संसादनों में गरीबों, किसानों और मजदिरों के अधिकारों को सुरक्षित करना है कongress की तरफ से दी गई जनकारी के अनुसार राफल की किसान यात्रा के दौरान, कongress हर घर तक पहुँच कर किसानों का मांग पत्र इकटते करेगी यात्रा के दौरान किसानों से सीधा समबात कायम करने के लिए खट पंचायत का आयोजिन किया जाएगा दली हाई कोट ने जैनी प्रशासन को अनुशासन हिंता में दोशी करार दिये गए चातर उमर खालिद और अरिमान हतच्वारे पर एक हफते तक कारवाई ना करने का निर्देश दिया है हाई कोट ने एक हफते के लिए जैनी अप्रीलिय प्रदिकारन के उस आदेश पर रोक लगा दी है जुसमें दोनों चातरों को अनुशासन हिंता का दोशी पाया गया है प्रदिकारन ने इस साल नौ फरवरी को जैनी परिसर में हुए विवादत कारिकरम के दोरान अनुशासन हिंता के चलते उमर को दिसंबर तक के लिए निश्का सकतिया है वही अनिर्बान को पांच साल के निए जैनी उक से बाहर कर दिया गया है करहिया समेच साथ छात्रों ने भी मामले में प्रादिकारन के फैसले को हाई कोर्ट में चनौती दी है हाई कोर्ट ने सुनवाई के लिए 6 सितंबर यानी मंगलवार की तारिक टैकी है बिहार के इंटर टॉपर स्कैम की जांच कर रही S.I.T. ने कोर्ट में कल आरो पत्रों दाखिल किया गोटाले को लेकर दर्ज हुए मुकदमे के ठीक 90 दिन पूरे होने पर S.I.T. ने ये चार्च फिर दायर की है 4124 पनों में इंटर टॉपर गोटाले में शामिल आरोपियों के खिलाफ उनकी सारी कर्टूतों को S.I.T. ने दर्ज किया है पोर्ट में आरो पत्रों दाखिल कर दिये ज़ाने के बाद अब इंटर चॉपल घोटाले में शामिल आरोपियों के खिलाव गवाई की प्रक्रिया शुरू होगी S.I.T. ने बिहार बोट के पूर्वा अध्यक्ष लालकेश्व प्रसाद उनकी पतनी उशा सिनहा मास्टर माइन बचाराय समेट उन तमाम आरोपियों का काला चित्था दर्ज किया है जो इस कैम में शामिल है राश्ट्रिय महिला आयोग ने आप नेता अशुतोष को 8 सितंबर को आयोग मुख्याले में हाजर होने के लिए समन्धे जा है आयोग को उमीद है कि आशुतोष का इरता दिखा कर वकील से जवाब हेजनी की बजाए खुद हाजिर होकर आयोग के सवालों का सामना करेंगे राश्ट्र महिला आयोग की अध्याक्ष लले तक कुमार मंगलम ने आशुतोष की हरकतों को आड़े हातों लेते हुए कहा हो जाता है कि उनके विचार महिलाओं के प्रती अच्छे नहीं है वे महिलाओं को उपभोग की वस्तु मानते हैं दिल्ली के मुखे मंत्री और आमादी पार्टी के सायोज अकर्विन केजरिवाल पर समात से भी अन्ना हजारे ने फिर नाराजगी चताई है दिल्ली सरकार के मंत्री संदीप कुमार की सेक्सीडी सामने आने के बाद हुए हंगामे पर अन्ना ने कहा कि उन्होंने पहले ही केजरिवाल को आगा किया था अन्ना ने इसके पहले भी केजरिवाल की राजमीती को लेकर खुल कर नसीहत दी थी उसके बावजू दिली सरकार के कई मंतरी और आमादी पार्टी के विधायक घर्षचार, घरेलुहिंसा, फर्जी, सर्टिफिकेट, लोगों से दुर्वेवार जैसे कई आपरादि गतिवीधियों के आरोप में कानूनी कारवाई के दायन में आएं आमादी पार्टी विधायक के संगीन आरोपों का जवाब देने के लिए 24 गंटे बाद खुद संजे सिंग सामने आएं संजे सिंग ने एक बेहद आक्रमक प्रेस कांटेंस करते हुए आप विधायक देविंद्र सहरावत को चनाती दी और कहा कि अगर सहरावत सुबूत पेश कर दे तो मैं राजनीती छोड़ दूँगा सहरावत ने आपके संजे सिंग समेथ कई वरिष नेताओं पर पंजाब में टिकेट के बदले योन शोशन करने का आरोप लगाया था संजे सिंग के मताबिक दरसल ये एक शडियंत्र है बीजेपी और अकाली दल का क्योंकि हम पंजाब में सौ से ज्यादा सीटे जीत रहे हैं उन्होंने कहा जूटे और निराधार आरोप लगाने के लिए मैं सहरावत पर मानहानी का मुकदमा करूँगा और रही बात पार्टी की तो अब भी पार्टी के राष्टे संयोजा करविंद केजरिवाल बाहर है इस पर कोई भी फैसला उनके आने के बाद होगा फिलिपिन्स के राष्टपती रोडरेगो टुटर्टे ने अमेरिकी राष्टपती बराक ओबामा के लिए अपशब्दों का प्रयोग किया जिसके बाद ओबामा ने लाओस में उनके साथ होने वाली बैठत रद करती है सुत्रों के मताबिक अब राष्टपती रोडरेगो टुटर्टे ने बराक ओबामा पर की गई टिपनी पर मापी मांगी है लाओस में होने वाले असियान शिखसम मेलन में ओबामा अपके वल दक्षिन कोरिया की राष्टपती पार्क ग्वेन से मुलाकाट करेंगे अशियान शिखसम मेलन में जवाने से पूर्व टुटर्टे ने एक सवाल के जवाब में उबामा की मां के लिए अब शब्दों का प्रयोग किया साथी कहा कि उबामा जब लाओस में उनसे मिले तो मानवादिकार के मुद्दे पर उनको भाष्टन ना दे अफगानिस्दान की राजधानी काबूल कल रात तीसरा शक्तिशाली विसपोर्ट से दहल गया कुछ घंटे पहले ही तालिबान की ओर से किये गए दो बम विसपोर्टों में कम से कम 24 वेक्तियों की मौत हो गई थी और 91 अन्य घायल हो गए थे अफगान अधिकारीों ने कहा कि वे विसपोर्ट की स्थल का पतालगाने का प्रयास कर रहे हैं और इस विसपोर्ट की अभी किसी भी आतंगवादी समोह ने जिनदारी नहीं ली है पूर्व उस्ट्रेलिया क्रिकेट कप्तान रिकी पोंटिंग ने एक समय क्रिकेट के मैदान पर उनके सबसे बड़े दुश्मन रहे भारतिय स्पिनर हरवजन सिंग की जौमकर तारिफ की है उन्होंने बताया कि हरवजन उनके दुश्मन नमबर वन थे और उन्हें आज भी भज़ी के बारे में बुरे सपने आते हैं बतादे कि हरवजन सिंग ने किसी भी अन्य गेंदबाज के भुकावले रिक्की पोंटिंग को टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा दस बार आउट किया है पत्रकारों से बात करते हुए पोंटिंग ने कहा जब मैं भारत के खिलाब खेलता था तो हरवजन सिंग मेरे कट्टर दुश्मन थे मुझे आज भी उनके बुरे सपने आते हैं पाकिसानी क्रिकेट टीम इंग्लैंड के खिलाब पांच मैचों की वन डिस सीरीज में एक चौर से हानने के कारण अपनी सबसे कम रेटिंग 86 पर पहुँच गया है जोसे विश्व कब 2019 के लिए सवात्त क्वालिफाई करना मुश्किल होगा क्योंकि वैब अचवे नंबर पर कापिज वेसिंदीज से 8 अंक पीछे हैं वेसिंदीज ICC रैंकिंग में 8 वे और पाकिस्तान 9 पर है पाकिस्तान की सीरीज के शुरू में 87 अंक थे 2001 में वर्तवान रैंकिंग प्रणाल शुरू होने के बाद वे अब अपने सबसे कम अंग को पर है पाकिस्तान को अवेस्टन डीज और आस्ट्रेलिया से वंडर सीरीज खेलनी है और उसे ICC क्विकेट विश्वक अब 2019 के लिए स्वाता क्वालिफाइ करने के लिए काफी मशक्कत करनी होगी खबरों के सफर में फिल हाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरे हम आप तक पहुँचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मॉयल फोन के माधिम से तो आप जुड़े रहें मेट्टो टीवी से तब तक के लिए नमस्कार